नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पर ठीक हूँ। बच्चे देखिए सुबह सुबह वहाँ पर खेल रहे हैं, सोनू और छोटू, और मैं दिन की शुरुआत कर रही हूँ। यहाँ पे है पानी और साथ में ले रखी हूँ मेडिसिन, निकाल लिया ये लेने के लिए। और इसके साथ ही ये मेडिसिन जो है मेरी रेगुलर चालू हो चुकी है और डेढ़ दो महीने हो चुकी है मुझे ये मेडिसिन लेते हुए। खाना नहीं खाऊंगी, <laughs> ज़्यादा खुद पर ध्यान नहीं दूंगी, तो इसी तरह मेडिसिन होगा लेना। मुझे किसी ने समझाया भी था, अपने आप पर ध्यान दो, घर पर ध्यान दो, बच्चों पर ध्यान दो, ताकि आपको आगे चल के मेडिसिन ना खाने पड़े। लेकिन मैंने ऐसा किया नहीं था, ना तो खुद पर ध्यान देती हूँ और ना ही खुद की हेल्थ पर। तो फाइनली मेडिसिन चालू हो चुकी है, दो महीने हो चुका था, लेकिन अब लेना ज़रूरी हो गई है। सबसे पहले सुबह उठकर खाली पेट में मेडिसिन लेना बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती है, बहुत ही उल्टी आती है, लेने का तो बिल्कुल ही मन नहीं करता। लेकिन जो लोग खाना नहीं खाते ना तो उनके साथ तो ये चीज़ें होनी पड़ती हैं। खास करके जब हेल्थ का ध्यान नहीं रखते हैं तो ये तो होना ही है, गलती तो खुद की ही है तो भुगतनी तो खुद को ही पड़ेगी। और यहाँ पे मैं अभी दिखाती हूँ, बाहर देख सकते हैं मेरे बर्तन वगैरह हो चुका है, लेकिन आज जो है धूप निकलने वाली है बहुत ही भयंकर, क्योंकि सुबह सुबह सूर्य देव जी है किरण बहुत ही ज़्यादा वो निकल रहा है। और अभी गैस की साफ़ सफाई वगैरह करूँगी। यहाँ पे बच्चों की रोटी भिगो रखी हूँ, दूध गर्म कर लिया है, अब सब्जी वगैरह बनाऊंगी। देखते हैं आज सब्जी में क्या बनाए। बच्चों को भिंडी पसंद है, लेकिन रोज़ रोज़ भिंडी कहाँ से लाऊं, और भिंडी फिर रोज़ रोज़ एक ही सब्जी, मेरा तो इच्छा भी नहीं होता। पर क्या करें, आज उनकी मनपसंद जो सब्जी है फेवरेट वो ख़त्म हो गई है। और कल रात की थोड़ी सी खीर बची हुई है तो वो मैं खा लूँगी। तो दोस्तों आज मैंने खाने में बनाया है चौलाई की साग और आलू, तो ये तो बनकर रेडी हो चुकी है। और देखिए यहाँ पे मैंने अभी अभी मतलब आइसक्रीम खाया था तो ये रखी हुई है। और हमारा सोनू खा रहा है क्या, कल की बची खुची केक, कल पूरा केक ख़त्म नहीं हुआ था ना, तो ये थोड़ा सा केक रखी हुई है, तो वो केक चाट रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे केक खाने में तकलीफ हो रही है। खा लो और रखी है दे दूंगी, ऐसे नहीं खाते यार। और दोस्तों अभी बज चुकी है रात की नौ और इस टाइम मैं आपसे बातें कर रही हूँ। छोटू बात करोगे? छोटू खेल रहा है गाड़ी से, नमस्ते तो कर दो।
नमस्ते। <laughs> आज एक हाथ से नमस्ते किया मेरे बेटे ने आप लोगों को। तो दोस्तों फाइनली जो है, कल मेरा बुलवा आ गया है। यानी आज मैंने वकील साहब से बात किया था तो उन्होंने बोला कल आ जाना। जो भी होगा उनकी कुछ भी फॉर्मेलिटी वगैरह वो पूरे कर देंगे। और दूसरी बात, कल ही के दिन मुझे थाने भी जाना है और थाने से भी मतलब बुलावा आ गया है। मैंने एक्चुअली कॉल किया था तो उन्होंने कुछ प्रोसेस बताया। तो बोला आपको जब भी टाइम मिले तो आ जाना, आराम से रिलैक्स होके, कोई टेंशन नहीं है। तो दिल है ना, थोड़ा धक धक कर रहा है। कैसा कर रहा है छोटू? धक धक कर रहा है। और कल ये लोग है ना, फिर से एक बार नानी के पास शिफ्ट होने वाले हैं दोनों भाई। क्योंकि मैं चली जाऊंगी तो इनको लेके तो नहीं जाऊंगी, क्योंकि एक तो बरसात का मौसम है, ऊपर से सोनू को कोल्ड का प्रॉब्लम है। और कल रात को भी उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी और फाइनली उसने रात को दो बजे उल्टी कर दिया था। तो इस वजह से मैं उसे नहीं लेके जाऊंगी और ऐसे जाऊंगी, मैं खुद ही जाऊंगी। सोचा था छोटू को लेके जाऊंगी, लेकिन वही बात है। तो अकेले जाऊंगी और देखते हैं वहाँ पे कैसी प्रोसेस रहती है, कैसा क्या रहता है। तो हो सकता है कल का सारे दिन वही कट जाए, क्योंकि एक जगह जाते हैं तो पता लगता है कि जा रहे हैं, लेकिन कितना टाइम वहाँ पे लगेगा तो कहना मुश्किल है। तो फाइनली आज जो तीन चार महीने से मैं इंतज़ार कर रही थी वो कल ख़त्म होगा, तो इस वजह से थोड़ी सी चेहरे पर स्माइल तो है, लेकिन घबराहट भी उतनी है स्माइल से ज़्यादा। पता नहीं वहाँ पे क्या होगा क्या नहीं होगा। थोड़ा टेंशन में तो हूँ, तो टेंशन में नींद तो नहीं आने वाली। अब वैसे भी हमारा छुट्टन सोता नहीं है, रात रात भर जगता रहता है। और वैसे भी है ना, आजकल जो है इसके बाप फ़ोन करके मुझे धमकियाँ दे रहा है, कभी रात के ग्यारह बजे फ़ोन करके धमकियाँ दे रहा है, अगर तू भलाई चाहती है तो ये काम करना छोड़ छोड़ दे। ये काम मतलब कि जैसे थाने वगैरह जा रही हूँ, एप्लीकेशन दे रही हूँ या कुछ भी कर रही हूँ, अभी तक तो मैंने कुछ किया नहीं प्रोसेस में, और ना ही अभी तक कोर्ट में कुछ भी कागज़ वगैरह लगाया है, लेकिन इसमें उनकी जो है हालत ख़राब हो रही है। तो वो बंदा अब मुझे बोल रहा है तू है ना कोर्ट कचहरी के चक्कर काटना बंद कर दे, थाने जाना बंद कर दे, अगर नहीं बंद करेगी ना तो फिर देख लेना तेरे साथ मैं क्या करता हूँ, अगर भलाई चाहती है तो सब कुछ छोड़ दे। लेकिन देखते हैं वो कहाँ तक क्या करते हैं। और और भी बहुत कुछ बातें हैं जो मैं ऑन कैमरा नहीं बता सकती, तो आप समझ सकते हैं कि क्या क्या हो रही होगी मेरे साथ। लेकिन कल जब जा ही रही हूँ और थाने में जा रही हूँ तो वहाँ पे कुछ मतलब सलाह वगैरह लूँगी, जो वहाँ पे काउंसलिंग सेंटर है, पूछूँगी वहाँ पे कि मतलब इस तरह से धमकियाँ वगैरह दे रहा है तो क्या करे क्या नहीं करे और क्या आगे की वो रहे, क्योंकि मेरे बाद में मेरे बच्चों को संभालने वाला कोई नहीं है। बस यही एक डर जो है मेरे मन में चौबीस घंटे रहती है, इसके अलावा और कुछ ही नहीं रहता। औरत को तो मरने से, मुझे तो मरने से बिल्कुल डर नहीं लगती है। तो पूछूँगी और पूछने के बाद वहाँ पे जो भी होती है, उसके बाद फिर आप लोगों को मैं अपडेट देती हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो को यहीं एंड करती हूँ तो फिर किसी नए वीडियो के साथ में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।